श्री गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आदारित हैं चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ावाते है वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहा है दोस्तो ये दिन आपको मिले जुले फल प्रतिपादित करेगा ये दिन बुरा तो बिल्कुल भी नहीं रहेगा लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं कहा जा सकता फिर भी अच्चे सयोग होने के कारण ये दिन आपके लिए शुभी रहेगा इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में तीसरे भाव में रहेंगे थर्ड हाउस में रहेंगे और वहां से भागिस्थान पर दुरुष्टी डालेंगे तो दिन काफी अच्छा और भागेशाली साबित हो सकता है तीसरा भाव पराक्रम का स्थान कहलाता है तो इस समय में आप पराक्रमी रहोगे जी हाँ जो भी काम हाथ में लोगे उसे आप अच्छे सी निभाओगे इस समय में लगबग हर क्षेत्र में आपको काम्याबी मिलेगी सुबह से ही आप प्रसन रहोगे फ् अच्छा लाब जरूर उठाए इस समय में आपकी धार्मिक चीदों की और रुची बढ़ती दिखाए देगी आप धार्मिक रहोगे इस समय में धार्मिक यात्राय भी हो सकती है और घर में कोई धार्मिक कार्य भी संपन हो सकता है दोस्तो इस समय में कुछ लोग आपसे भी मांगने आ सकते हैं उन्हें सही राहत जरूर दिखाए इस समय में आपकी बोली में मिठास रहेगी लोगों को प्रभावित करने में आप काम्याब रहोगे अगर आप राजनीती में हैं तो आपकी तरक्की काफी तेजी से हो सकती है आप इस वक्त एक अच्छे वक्ता के रूप में नजर आ रहे हो अगर कोई सरकारी काम करना है तो कर लीजे काम सफल होगा समय बिल्कुल सही है किसी नई चीज की खरिदारी करनी है कोई बड़ी खरिदारी करनी है या कोई नया काम शुरू करना है नया बिजनेस शुरू करना है तो इस समय में काफी सुन्दर य लोगों के लिए समय काफी अच्छा है और defense sector में काम करने वाले लोगों के लिए भी समय बहुत फी बढ़िया रहे प्रमोशन यह नया जाब पाने के लिए भी समय आपके लिए अनुकूल रहे गा अगर इस तरीका कोई काम आपको करना है तो प्रयास जरूर करें आप सफल हो सकते हैं इस समय में यात्रा के भी अच्छे योग बन रहे हैं अपने बिजनेस या जॉब से सम्मंदित यात्रा भी इस समय में आपको करने पड़ सकती है यात्रा शुब रहेगी सफल रहेगी विदेश यात्रा के योग भी समय मे करेंगे तो देखे तो लगबग हर चेत्र में काम्याभी वसफलता इस दिन आपको मिलती दिखाई दे रही है नोकरी करने वालों के लिए और व्यापारियों के लिए समय हर प्रकार से शुबसावित होगा अगर स्टूडन्स की बात करते हैं तो स्टूडन्स को छोटी मोटी बाहरी रुकावटे आ सकती है इससे पढ़ाई थोड़ी दिस्टर्ब हो सकती है जैसे अचानक से महमानगर आ सकते है अचानक आपको कोई नया काम करना पड़ सकता है लेकिन समय काफी अच्छा है अंत में आपकी पढ़ाई मन मुताबिक पुरी जरूर होगी अगर परसनल लाइब के बात करते हैं लव लाइब के लिए भी ये समय बहतरीन है कोई ऐसा रिष्टा आपके जीवन में बन सकता है जो आपने सोचा तक नहीं होगा जी हाँ जीवन के हर बलका पूरा आनंद उठाने की कोशिश जरूर करें और आपके और आपके अपनों की जीवन को ख अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में आई गई है तो वीडियो आगेज जरूर देखे नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें व अमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उता होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कहीं से भी बाहर से आते हैं कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं कहीं पर भी उतार देते हैं कुछ-कु जोंपर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चप्पल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते है दोस्तो ध्यान रखे जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा negative effect डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी area है वो पूरी तरह से साप सुतरा और हम जितना पा सकते हैं, उतना नहीं पा सकेंगे, क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी, इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए ज कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही, जिन लोगों को पता नहीं है, उनके घर आपको सामान मिलेगा ही, लेकिन जिने पता है, वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं, और एक भी चीज वहापर आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्षमी हम पर पसंद नहीं होती मालक्षमी हमारे घर में आने की संभा वना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीची की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता ह इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में च्रिड़शेडा हट होती है और चोटी चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करत है उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हां वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडिका जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेश साब सुत्रा रखे मुख्यदार मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साब सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की पर मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते हैं तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिम साथ ही दोस्तों कुछ तस्वीरे हैं जैसे डूपते नाव की तस्वीर, या फिर झगडे की तस्वीर, या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि यह तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर मे नहीं रखनी हैं जी हां इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह के घटनाएं गटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद